जाओ ले जाओ नींद मेरी, उफ न करेंगे हम।
Hey guys, welcome back to our another video. और आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो ब्लिंकिंग या फिर फ्लैश का जो इफेक्ट है वो कैसे लगाया जाता है। हालांकि आप लोगों ने इस तरह की वीडियो इंस्टाग्राम पे या फिर यूट्यूब चैनल पे ज़रूर से देखी होगी जिसमें अपना स्पेसिफिक पार्ट को कवर किया जाता है। फ्लैश वाला पार्ट, लाइट जो आप लोग कह लो, उसके अंदर ब्लिंकिंग या जो फ्लैश का इफेक्ट है बहुत अच्छे तरीके से ब्लिंक होता है। या फिर आप लोग स्पेसिफिक मॉडल कह लो जिसके ऊपर गाइस इस तरह की जो लाइट का इफेक्ट है ना वो आता है तो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव लगता है। और ओवरऑल आप लोग ना ये चीज़ अपने पूरे वीडियो के ऊपर भी कर सकते हो। फ्लैश या फिर ब्लिंकिंग का इफेक्ट कैसे लगाया जाता है मैं आप लोगों को बताऊंगा। बहुत ज़्यादा ट्रेंड में चलती है एंड ये ये चीज़ अगर आप लोग ना अपनी एडिशनल वीडियो के अंदर ऐड करोगे तो बहुत ज़्यादा क्रिएटिव और बहुत सारे चांसेस है कि आप लोगों की वीडियो वायरल हो। तो इस तरह की वीडियो कैसे बनाया जाता है मैंने बहुत ज़्यादा छोटे तरीके में बताया है। आप लोग बिल्कुल ही गाइस टू स्टेप्स के अंदर कर लोगे। अगर जानना है तो इस वीडियो को पूरा देख लेना एंड वीडियो कैसी लगती है कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता देना ताकि फ्यूचर में मैं आप लोगों के लिए इस तरह की वीडियो लेकर आ पाऊँ। So without wasting any more time guys, let get start tutorial. तो कल्पेश की वीडियो मैं लेकर आ चुका हूँ जो पहले से ही एडिटेड है और इस वीडियो पे आप लोग ब्लिंकिंग का इफेक्ट कैसे लगा सकते हो बताने वाला हूँ। हमारा जो मॉडल है उसके ऊपर कोई भी ब्लिंकिंग या जो फ्लैश का इफेक्ट है वो नहीं है। ये चीज़ मेरे को करना है तो मैं गैलरी के अंदर आऊँगा और एक मैं वीडियो प्रोवाइड करवाऊँगा जिसको आप लोगों ने यूज़ करना है। Then आप लोगों की वीडियो कुछ इस तरीके से आ जाएगी। अभी आप लोगों को क्रॉप पे आ जाना है और इसका आप लोग कुछ इस तरीके से क्रॉप कर सकते हो और फिर करना राइट पे क्लिक। उसके बाद आप लोगों को यहाँ से चले जाना है अपने मास्क वाले ऑप्शन के ऊपर। आप लोगों को गाइस फोर्थ नंबर पे एक रेडियल का ऑप्शन मिलेगा सर्कल वाला, इसके ऊपर टैप कर देना है एंड इसको आप लोग कुछ इस तरीके से इंक्रीज़ कर सकते हो और ये काफ़ी अच्छे तरीके से आप लोगों का मर्ज भी होएगा। आप लोग देख सकते हो समथिंग इस तरीके से। उसके बाद राइट पे क्लिक कर देना है एंड ये जो इफेक्ट है आप लोगों को अपने मॉडल के ऊपर एडजस्ट करना है, समथिंग इस तरीके से कर सकते हो। थोड़ा सा राइट जाना तो आप लोगों को एक ब्लेंड का ऑप्शन मिलेगा, थोड़ा अगेन आप लोग राइट जाना, इस चीज़ को आप लोग गाइस ओवरले कर सकते हो तो आप लोगों का जो इफेक्ट है वो बहुत अच्छे तरीके से शो हो जाएगा। और ओपेसिटी आप लोगों को कुछ इस तरीके से माइनस करना है तो मैंने थर्टी नाइन परसेंट रखा है। उसके बाद हम लोग इसके ऊपर टैप करेंगे, आप लोग देख सकते हो काफ़ी अच्छे तरीके से हमारा जो ब्लिंक वाला इफेक्ट है या जो फ्लैश वाला इफेक्ट है वो आ चुका है। और अभी जो अपना ब्लिंकिंग वाला इफेक्ट है वो बहुत तेज़ी तेज़ी से हो रहा है तो इस चीज़ को हम लोगों को थोड़ा सा मैनेज करना है। तो एक्स्ट्रा पार्ट को गाइज मैं यहाँ से डिलीट कर दूंगा, स्प्लिट पे आके आप लोगों को डिलीट कर लेना है। अब इसको आप लोगों को मैनेज करना है ताकि ये जल्दी जल्दी ना हुए, तो इसके लेंथ को आप लोग समथिंग ट्वेल्व एक्स के अराउंड माइनस कर सकते हो। एंड अगेन हम लोग वीडियो को प्ले करेंगे, आप लोग देख सकते हो काफ़ी अच्छे तरीके से हमारा जो फ्लैश वाला इफेक्ट या ब्लिंकिंग वाला इफेक्ट है वो लग चुका है। तो इस तरीके से आप लोग करो और इसको हम लोगों को पूरे वीडियो के ऊपर लगा देना है, डुप्लीकेट करेंगे और इसको आप लोगों को लेकर आना है इस तरीके से। तो अभी आप लोग देख सकते हो ब्लैक स्क्रीन को आप लोग ऐसे डिलीट कर देना और इसको अगेन आप लोग यहाँ से डुप्लीकेट एक्स्ट्रा पार्ट को ऐसे डिलीट करके स्प्लिट कर सकते हो।
ओके, तो एक और मैं वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ कि गाइस किस तरीके से बनी है। एंड जो फ्लैश वाला इफेक्ट है वो काफ़ी अच्छे तरीके से आप लोगों का आएगा। आप लोग देख सकते हो कितनी ज़्यादा सुपर्ब लग रही है और इसको थोड़ा आप लोग इस तरीके से एडजस्ट भी कर सकते हो। तो इसी तरीके से गाइस क्रिएटर अपने ऊपर ब्लिंकिंग का इफेक्ट लगाते हैं, अपना जो लाइट का ऊपर होता है उसके ऊपर इस तरीके के फ्लैश का इफेक्ट यूज़ किया जाता है। और इस वीडियो के ऊपर मैंने इसी तरीके से अपने फ्लैश या ब्लिंकिंग का इफेक्ट यूज़ किया है, तो आप लोग कर सकते हो। गाइस मैंने कोशिश किया है कि बहुत ज़्यादा छोटी वीडियो में आप लोगों को एक स्पेसिफिक नॉलेज दे सकूँ। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बता देना और फ्यूचर में मैं इन सब टाइप की वीडियोस लेकर आता हूँ। और अगर आप लोग गाइस चैनल पे पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब कर लो, सपोर्ट करो। आप लोग जब तक सपोर्ट नहीं करोगे तो चैनल ग्रो नहीं होगा, वीडियो वायरल नहीं होगी। तो यार मेहनत करता हूँ, आप लोग भी रिस्पॉन्स दिया करो।